Movie का स्टार्ट होता है ओपल नामी एक दस साल की लड़की से, जो अभी कुछ अरसे पहले ही Naomi नामी शहर में अपने फादर के साथ शिफ्ट हुई है। हम देखते हैं कि ओपल के फादर जो कि चर्च में पढ़ाने का काम करते हैं, वो चर्च में दुआ करवा रहे होते हैं कि तभी वहाँ ओपल भी आ जाती है। वो भी दुआ में हिस्सा लेती है। ओपल दिल ही दिल में गॉड से कहती है कि उसे एक दोस्त की जरूरत है, क्योंकि उसे लगता है कि चर्च में मौजूद सभी बच्चे अजीब हैं। वो बहुत अकेला महसूस करती है। ओपल गॉड से ये भी कहती है कि वो अपनी मॉम को बहुत याद करती है और वो उन्हें दोबारा देखना चाहती है। हम देखते हैं कि घर में ओपल उदास बैठ के अपने पुराने शहर के दोस्तों की तस्वीरें देख रही होती है। तभी उसके फादर उसे कहते हैं कि उसे अपना दिल यहीं लगाना होगा, क्योंकि उन्हें अब इसी शहर में रहना है। अगले दिन ओपल को फ्रिज पर चीजों की एक लिस्ट मिलती है जो उसके फादर ने उससे मंगवाई होती है। ओपल अपनी साइकिल पर Winn-Dixie नामी मार्केट पहुंचती है। अभी वो चीजें उठा ही रही होती है कि वो देखती है कि मार्केट का स्टाफ इधर उधर भाग रहा है। तभी उसे पता चलता है कि वो सभी एक डॉग को पकड़ने में लगे हुए हैं जो मार्केट में घुस आया है। डॉग मार्केट के ओनर के ऊपर चढ़ जाता है और ओनर फैसला करता है कि वो डॉग को पाउंड के हवाले कर देगा, यानी वो लोग जो डॉग्स को कैद करते हैं। लेकिन ओपल को डॉग बहुत पसंद आ जाता है। वो ओनर से कहती है कि डॉग उसका है और ओपल मार्केट में सभी को डॉग का नाम Winn-Dixie बताती है। तभी डॉग भी ओपल के साथ खुश नजर आता है। ओपल Winn-Dixie को मार्केट से लेके निकल जाती है। ओपल Winn-Dixie को फादर से मिलवाती है। पहले फादर Winn-Dixie को रखने पर राजी नहीं होते, मगर फिर ओपल की जिद पर वो उसको घर पे रखने के लिए मान जाते हैं। हम देखते हैं कि Winn-Dixie ओपल का बहुत अच्छा दोस्त बन जाता है। ओपल पूरा दिन Winn-Dixie के साथ उसकी देखभाल में गुजारती है। दोनों को शरारत करने पर पड़ोसी अंकल से भी डांट पड़ती है। अगले सीन में ओपल Winn-Dixie से बात करते हुए अपनी मॉम के बारे में उसे बताती है कि वो अपनी मॉम से कभी नहीं मिली क्योंकि वो बचपन में ही उसे छोड़ के चली गई थी। इतने में उसके फादर वहाँ आ जाते हैं। ओपल उनसे अपनी मॉम के बारे में पूछती है, मगर वो उसकी बात को इग्नोर कर देते हैं। अगली सुबह ओपल Winn-Dixie को घर पर छोड़कर अपने फादर के साथ शहर में चर्च के साइंस के पोस्टर्स लगाने जाती है। वो घर वापस आके देखते हैं कि Winn-Dixie ने पूरा घर उल्टा किया होता है। फादर सजा के तौर पर Winn-Dixie को घर के बाहर बांध देते हैं, मगर रात में उसे एक बार फिर अंदर ले आते हैं। ओपल को एहसास होता है कि Winn-Dixie की उसकी जिंदगी में बहुत अहमियत है और उसके अलावा ओपल की जिंदगी में कोई दोस्त नहीं। अगले सीन में Winn-Dixie एक पेट शॉप के सामने रुकता है। वो दोनों अंदर जाते हैं, जहां वो देखती है कि जो तोता डॉग से डरता था वो भी Winn-Dixie का अच्छा दोस्त बन जाता है। तभी ओपल अपने लिए पेट शॉप में जॉब की बात कराती है ताकि वो Winn-Dixie के लिए पट्टा खरीद सके।
दूसरी तरफ पड़ोसी अंकल ओपल के फादर को धमकी देते हैं कि अगर उन्होंने Winn-Dixie को पाउंड के हवाले ना किया तो ओपल और फादर को चर्च का दिया हुआ घर छोड़ना पड़ेगा। पड़ोसी के दबाव में आके फादर पाउंड को बुला लेते हैं। अगले दिन पाउंड की गाड़ी Winn-Dixie को लेने आ जाती है, लेकिन ओपल उसको जाता देख बहुत रोती है। वो अपने फादर से कहती है कि उसके पास Winn-Dixie के अलावा कोई दोस्त नहीं और Winn-Dixie के बगैर वो बिल्कुल अकेली है। ये सब सुन के फादर Winn-Dixie को पाउंड के हवाले नहीं करते, जबकि वो पड़ोसी से कोई बहाना करके टाइम ले लेते हैं। हम देखते हैं कि ओपल पेट शॉप पर जॉब शुरू कर देती है, जबकि वो Winn-Dixie को अपने साथ रखकर बहुत खुश होती है। वो दोनों जॉब के बाद काफी सारा टाइम साथ गुजारते हैं। साइकिल पर जाते हुए Winn-Dixie एक लाइब्रेरी के आगे रुकता है। ओपल लाइब्रेरी के अंदर जाती है, जहां वो मिस फ्रैनी नामी औरत से मिलती है, जो उसे एक भालू की कहानी सुनाती है कि किस तरह एक भालू उनकी लाइब्रेरी में घुस गया था और मिस फ्रैनी की बुक लेके चला गया था। यानी कि भालू मिस फ्रैनी को डराने नहीं बल्कि बुक लेने आया था। वो ओपल को कई और कहानियाँ सुनाती है और इसी दौरान Winn-Dixie मिस फ्रैनी का भी दोस्त बन जाता है। मिस फ्रैनी की कहानियाँ सुन के ओपल को घर आके एहसास होता है कि Winn-Dixie ने उसकी जिंदगी कैसे बदल दी है, यानी कि Winn-Dixie के होने से ओपल की जिंदगी में उदासी खत्म हो गई है। अगले सीन में ओपल ड्यूटी देने पेट शॉप जाती है, जहां पेट शॉप का ओनर गिटार बजा रहा होता है। अचानक ही Winn-Dixie और बाकी जानवर शोर मचाने लगते हैं, जबकि सारे परिंदे उड़ने लगते हैं। ओपल और ओनर जानवरों को संभालने लगते हैं, लेकिन उनसे जानवर काबू नहीं हो पा रहे होते। तभी ओपल ओनर से गिटार बजाने का कहती है। ओनर जैसे ही गिटार बजाता है, सभी जानवर अपनी जगह पर खामोशी से बैठ जाते हैं। बाहर से एक लड़की ओपल को कहती है कि ओनर तो एक जादूगर है। तभी ओनर ओपल को बताता है कि उसने अपने जानवरों को कभी कैद नहीं किया, क्योंकि जानवर कभी कैद अच्छे नहीं लगते। जादू सिर्फ उसकी दी हुई आजादी में है। तभी ओनर के पेट शॉप के सभी जानवर आजाद रहकर भी उसी के शॉप में रहते हैं। हम देखते हैं कि अगले दिन ओपल फादर के साथ चर्च जाती है। वो Winn-Dixie को भी अपने साथ ले जाती है। ओपल उसे चर्च के बाहर बांधती है। तभी प्रेयर्स के दौरान अकेले होने की वजह से Winn-Dixie शोर मचाता है। चर्च में मौजूद सभी लोग हंसने लगते हैं। उसके बाद फादर ओपल को Winn-Dixie को अंदर लाने का कहते हैं, जहां Winn-Dixie एक चूहे को देख के उसके पीछे भागने लगता है। चर्च में शोर मच जाता है, लेकिन आखिर में सब Winn-Dixie की हरकत पर हंसने लगते हैं। उसके बाद फादर और ओपल चूहे को बॉक्स में बाहर ले जाकर आजाद कर देते हैं। एक बार फिर Winn-Dixie भागने लगता है। ओपल उसके पीछे जाती है। झाड़ियों के पीछे वो एक ग्लोरिया नामी औरत से मिलती है जो देख नहीं सकती।
जिससे शुरू में ओपल डर जाती है, मगर बाद में ओपल को एहसास होता है कि वो एक बहुत अच्छी लेडी है। ओपल ग्लोरिया के साथ काफी देर बैठ के बातें करती है। ओपल को ये भी एहसास होता है कि लोग ग्लोरिया को गलत समझते हैं, जैसे ओपल को उसके नए शहर के दोस्त समझते थे। रात में तेज तूफानी बारिश होने की वजह से Winn-Dixie डर के मारे पूरे घर में भाग रहा होता है, क्योंकि Winn-Dixie को बादल गरजने की आवाज नहीं पसंद। तभी फादर और ओपल उसे प्यार करते हैं और वादा करते हैं कि वो Winn-Dixie को कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद फादर ओपल को उसकी मदर के बारे में कुछ बातें बताते हैं। उसके फादर अभी उसकी मदर से बहुत प्यार करते हैं। वो ओपल को बताते हैं कि उसकी मदर भागने में बहुत तेज थी और उन्हें रेस में कोई नहीं हरा सकता था। ओपल अपने फादर से अपनी मॉम के बारे में बातें करके बहुत खुश होती है। ओपल अपने बनाए हुए नए दोस्त जो उससे बड़े हैं मगर उसके दिल के करीब हैं, पेट शॉप से होने के बाद ओपल एक बार फिर ग्लोरिया से मिलने जाती है, जहां वो उसे एक दरख्त दिखाती है जहां उसने बोतलें टांगी होती हैं। ग्लोरिया ओपल को बताती है कि अपनी हर गलती के बाद वो एक बोतल दरख्त पर लटका देती है, जबकि लोग ग्लोरिया को उन बोतलों की वजह से एक बुरी जादूगर समझते हैं, लेकिन एक ओपल ही होती है जो ग्लोरिया को अलग नजर से देखकर उसकी दोस्त बन जाती है। फिर वो ग्लोरिया के साथ मिलके पौधे लगाती है। उसके बाद वो मिस फ्रैनी के पास जाती है, जो उसे बताती है कि उदासी हमारी खुद की बनाई हुई होती है और हम अक्सर तब उदास होते हैं जब हम किसी अपने को खो दें। तभी ओपल को ख्याल आता है ग्लोरिया की उन लटकी हुई बोतलों का जो एक गलती के बाद अकेले हवा में लटकी होती हैं। अब उसे ग्लोरिया का बोतलों को दरख्त पर लटकाने का मकसद समझ आने लगता है। हम देखते हैं कि अब एक बार फिर ओपल पेट शॉप ओनर के साथ बैठी होती है, जो उसे बताता है कि उसे गिटार बजाने का बहुत शौक था, मगर लोग उसे कहते थे कि वो अपना गिटार बजाकर लोगों को परेशान करता है। तभी उसने जानवरों को अपना दोस्त बना लिया है जो इंसानों की तरह उसके गिटार बजाने से परेशान नहीं होते। अब ओपल के सभी नए दोस्त जो शुरू में उससे दूर भागते थे, वो सभी Winn-Dixie की वजह से ओपल के अच्छे दोस्त बन जाते हैं। हम देखते हैं कि ओपल के दोस्त Winn-Dixie के साथ बेसबॉल खेलते हैं और तभी Winn-Dixie पुलिस ऑफिसर को मजा चखाता है। सब बच्चे हंसने लगते हैं। ओपल अपने फादर से एक बार फिर मदर की बात करती है। वो फादर को मिस फ्रैनी की दी हुई कैंडी देती है जो उन्हें उसकी मॉम की याद दिलाती है। उसके बाद ओपल उनसे कहती है कि वो उनके दुख को समझ सकती है। ओपल को पता है कि किसी अपने के खो जाने का दुख बहुत ज्यादा होता है। वो फादर को बताती है कि ये सब महसूस करना उसने ग्लोरिया से सीखा है।
ओपल फादर से ये पूछती है कि क्या उसकी मदर उसकी वजह से उन्हें छोड़ के गई है। फादर गुस्से से ओपल को कहते हैं कि इसमें ओपल का कोई कसूर नहीं है। हम देखते हैं कि ओपल ग्लोरिया के साथ बैठी होती है और वो उसे कहती है कि वो अपने फादर की उदासी दूर करना चाहती है। तभी ओपल को आइडिया आता है कि उन्हें एक समर पार्टी प्लान करनी चाहिए। ओपल प्लान करती है कि वो इस पार्टी में सब लोगों को बुलाएगी ताकि उसके इर्द गिर्द जितने भी लोग उदास और अकेले हैं वो एक दूसरे से मिलकर अपनी उदासी दूर कर सकेंगे और कुछ नए दोस्त भी बना सकेंगे। पहले तो ग्लोरिया उन्हें अपने घर में पार्टी से मना करती है क्योंकि उसका घर एक खंडर है, मगर बाद में वो मान जाती है। अब ओपल, ग्लोरिया और Winn-Dixie मिलके पार्टी की तैयारियां करते हैं। ओपल पार्टी में सबको इनवाइट करती है जिनमें उसके नए शहर के नए दोस्त भी शामिल होते हैं और वो दोस्त भी शामिल होते हैं जिनसे उनकी शुरू में नहीं बनती थी। ओपल अपने फादर के साथ पड़ोसी अंकल को भी पार्टी में आने की दावत देती है। वो सभी के पास जाके उन्हें पार्टी की दावत देती है। दूसरी तरफ ओपल ग्लोरिया के साथ मिलके पार्टी के लिए फ्रूट्स और जूस वगैरह भी तैयार कर रही होती है। पार्टी में सभी लोग मौजूद होते हैं, जबकि पड़ोसी अंकल मिस फ्रैनी से मिलके काफी खुश नजर आते हैं, जबकि ओपल ग्लोरिया को भी उसके नए दोस्तों से मिलवाती है। इतने में पेट शॉप का ओनर भी वहाँ आ जाता है। ओपल उसे भी सबसे मिलवाती है। सभी लोग पार्टी को एंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन पार्टी के दौरान अचानक बारिश होने लगती है। पार्टी की सारी तैयारी घर के गार्डन में की गई होती है, इसीलिए सब मिलके पार्टी का सामान घर के अंदर लाने लगते हैं। इतने में ओपल को ख्याल आता है कि Winn-Dixie पार्टी से गायब है। ओपल फौरन वहाँ से Winn-Dixie को ढूंढने निकल जाती है। सब लोग उसे रोकने की कोशिश करते हैं, मगर वो किसी की भी बात सुने बगैर Winn-Dixie को ढूंढने निकल जाती है। ओपल अपने फादर की मदद लेने जाती है, जो उसे बारिश तेज होने की वजह से घर के अंदर आने का कहते हैं, लेकिन ओपल गुस्से में वहाँ से भाग जाती है। फादर भी उसके पीछे जाते हैं। ओपल और फादर दोनों काफी देर तक जगह जगह Winn-Dixie को ढूंढते हैं, लेकिन उन्हें Winn-Dixie कहीं नहीं मिलता। फादर ओपल को कहते हैं कि वो भी Winn-Dixie को उतना ही प्यार करते हैं जितना ओपल करती है और वो अब किसी भी हालत में Winn-Dixie को नहीं खोएंगे। ये सुन के ओपल फादर के गले लग जाती है, लेकिन अब भी Winn-Dixie का कुछ पता नहीं चलता। ओपल उदास होकर पार्टी में वापस आती है। वो गार्डन में जाके दुआ भी करती है। वहीं उसके दोस्त आके उसे अंदर ले जाते हैं। ओनर गिटार बजा रहा होता है। सभी ओपल का ध्यान बटाने में लगे होते हैं कि इतने में Winn-Dixie वहाँ आ जाता है। ओपल खोए हुए Winn-Dixie को एक बार फिर अपने करीब महसूस करके बहुत खुश होती है। पार्टी में मौजूद सभी लोग बहुत खुश होते हैं और वो सब एक बार फिर मिलकर खुशी से गाना गाने लगते हैं। ओपल सबको खुश देखकर सोचती है कि वो आखिरकार अपने इर्द गिर्द के लोगों की उदासी और तन्हाई दूर करने में कामयाब हो गई है और ये सब सिर्फ Winn-Dixie की वजह से हुआ है। और यहाँ Movie का एंड हो जाता है। Thank you for watching.